नमस्कार दोस्तों, मैं Sonu और आप देख रहे हैं technical sonu tech channel. दोस्तों, video बहुत ज़्यादा इन्फॉर्मेटिव है आप सभी के लिए। आप नए Plumber हैं या फिर पुराने Plumber हैं, सभी के लिए दोस्तों ये video है। ग्राहक है तो भी ये video देख सकते हैं, बहुत ही नॉलेजेबल video है। इस video में आज मैं आपको bathroom में Cpvc pipe को प्रॉपर तरीके से फिट करना सिखाऊंगा। bathroom में Cpvc pipe को फिट करने का सही तरीका क्या होता है, bathroom से दोस्तों जो मेन आउटलेट निकाला जाता है टैंक के लिए, उसको कहाँ से निकालना चाहिए, bathroom का जो छत होता है वहीं से होल करके निकालना चाहिए या फिर उसको अंडरग्राउंड रखें या फिर बाहर रखें, निकालने का सही तरीका क्या है ताकि जो है कम से कम पाइप लगे, ग्राहक का नुकसान ना हो, पाइप वेस्ट ना हो और इन फ्यूचर दोस्तों उसमें ब्लॉकेज भी ना आए और प्रेशर दोस्तों काफ़ी अच्छा है। ये सब की कंप्लीट जानकारी दूंगा और ये भी बताऊंगा कि दोस्तों bathroom में जितना भी फिटिंग होता है, जैसे शावर हो गया, वॉश बेसिन हो गया, इंडियन सादा सीट हो गया, उसके लिए टैप हो गया, वॉल मिक्सर का पॉइंट हो गया, इसका हाइट दोस्तों कंप्लीट फ्लोर से कितना रखें, ये सब की कंप्लीट जानकारी दूंगा। बिल्कुल बारीकी से एक एक पॉइंट को मैं एक्सप्लेन करूंगा, तो इसलिए आप लोग इस video को शुरू से लास्ट तक जरूर देखिए और channel पर नए हैं तो channel को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि मेरी आगे आने वाली सभी हर नई video का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। दोस्तों अब चलिए मैं आपको bathroom में Cpvc pipe को फिट करना सिखाता हूं। अब देखिए दोस्तों, अभी मैं एकदम ऊपर हूं, जो अपना टैंक है ना, टैंक वहां पे लगेगा और मैं आपको बेहतर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूं इसलिए देख सकते हैं यहाँ पे मैं Cpvc pipe को फिट करके इस तरह से बाहर ऊपर में निकाल दिया हूँ। टैंक यहाँ पे कनेक्ट होगा। अब यहाँ पे मैं आपको एक एक पॉइंट एक्सप्लेन करूँगा, यहाँ से एक्सप्लेन करते हुए bathroom तक लेके जाऊँगा, प्रॉपर तरीके से एक्सप्लेन कर सकूंगा। ये डिज़ाइन अगर आपको पसंद आता है तो इस तरह से आप भी फिटिंग कर सकते हैं। इसमें दोस्तों प्रेशर काफ़ी अच्छा आएगा। चलिए थोड़ा सा नज़दीक आइए कैमरा। हम्म। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों आप देख सकते हैं, यहाँ पे देखिए, यहाँ पे राइट साइड में एक इंच का पाइप है, ये मोटर का पाइप है, यहाँ से ये इनलेट जा रहा है, टैंक को भरेगा। उसके बाद आप यहाँ पे आप देख सकते हैं दो आउटलेट दिख रहा है, ठीक है, दो आउटलेट है यहाँ पे, सवा इंच का है। प्रेशर को मेंटेन करने के लिए यहाँ पे मैं सवा इंच डाला हूँ। उसके बाद इसको मैं नीचे यहीं पे अभी रिड्यूस कर दूंगा ताकि जो है प्रेशर काफ़ी ज़्यादा आए। देख सकते हैं यहाँ पे तीनों पाइप को मैं इस तरह से ऊपर निकाल दिया हूँ, दो सवा का है और एक एक इंच का है। अब देखिए यहाँ से इस तरह से नीचे आया। अब देखिए यहाँ पे एक पॉइंट दे दिया हूँ मैं, क्लाइंट का डिमांड था कि यहाँ पे एक टैप चाहिए, तो देख सकते हैं यहाँ पे ये सवा इंच का टी दिया। उसके बाद यहाँ पे इसको मैं रिड्यूस किया सवा बाई एक का पुश लगा के। उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे मैं दे दिया one by one by two का ब्रास एल्बो, यहाँ पे एक टैप लग जाएगा। तो अब तीनों पाइप इस तरह से नीचे आया। अब देखिए यहाँ पे देख सकते हैं किस तरह से टर्न किया हूँ पाइप को, इसी तरह से आपको करना है। यहाँ पे बिल्कुल करीब में जब डबल एल्बो आप लगाएंगे तो उस टाइम दोस्तों उसमें कचरा भी फंसेगा और प्रेशर भी डिक्रीज हो जाएगा। इसलिए देख सकते हैं यहाँ पे एल्बो को इस एंगल में दिया, 45 दिया। अब जो पानी ऊपर से आएगा सीधा यहाँ पे स्लिप करके आगे भेज देगा, ठीक है। तो इस तरह से इसमें प्रेशर डिक्रीज नहीं होगा, बस यही सब आपको ध्यान रखना होता है, ठीक है। जब आप इस तरह से ध्यान रख के काम करेंगे, इस तरह से करेंगे तो प्रेशर दोस्तों काफ़ी ज़्यादा आएगा, ब्लॉकेज भी नहीं आएगा, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे अब इसको मैं यहीं पे रिड्यूस कर रहा हूँ। ये दोनों जो सवा इंच वाला है इसको मैं एक इंच कर दे रहा हूँ। ये दो बाथरूम का आउटलेट है, यहाँ से निकल के जा रहा है। देखिए अब यहाँ से एक इंच ये हो गया, एक इंच ये भी हो गया, और ये वाला जो है ये मोटर का है। तीन एल्बो यहाँ पे दिया, तीन फोर्टी फाइव दे के इस तरह से आगे लिया मैं। अब यहाँ से दोस्तों ये जो सवा वाला पाइप है दोनों, इसको मैं रिड्यूस करके एक इंच बना दिया हूँ। अब यहाँ से तीनों पाइप दोस्तों एक इंच का हो जाता है, ये दोनों आउटलेट भी, उसके बाद ये मोटर वाला भी। उसके बाद आप देख सकते हैं यहाँ से ये नीचे जा रहा है, ये देखिए यहाँ पे देख सकते हैं तीन एल्बो दिया मैं एक इंच का। उसके बाद अब ये सीधा यहीं से डाउन हो रहा है, ठीक है। अब चलिए मैं नीचे आपको दिखाता हूँ कैसे कैसे पाइप को घुमाया जाता है। अब देखिए दोस्तों अभी मैं नीचे आ गया हूँ और यहाँ पे देखिए तीनों पाइप इस तरह से डाउन हुआ है। जो ऊपर से मैं दिखाया के आया हूँ, देख सकते हैं यहाँ पे डाउन हुआ है। यहाँ पे ये वाला मोटर वाला है, उसके बाद ये दोनों आउटलेट है। यहाँ पे दो बाथरूम है, ठीक है। इस एरिया में दो बाथरूम है। एक बाथरूम का मैं वीडियो दे दिया था आपको, ठीक है। उसका वीडियो अगर आपने नहीं देखा है तो अभी जाइए, वीडियो के डिस्क्रिप्शन में लिंक है, क्लिक करके आप लोग देख सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे दो बाथरूम है। एक बाथरूम में पाइप फिटिंग कैसे करते हैं उसका वीडियो मैं अपलोड कर दिया हूँ। इस बाथरूम का आज मैं आपको एक्सप्लेन करूंगा, देख सकते हैं। देखिए यहाँ पे दोस्तों ये दोनों आउटलेट है, ये मोटर वाला है, आप देख सकते हैं यहाँ पे इस एरिया में यहाँ पे मोटर इंस्टॉल होगा, ठीक है। और देख सकते हैं यहाँ पे हैंडपंप भी है, तो मोटर ग्राहक का डिमांड था कि मोटर यहाँ पे लगेगा, इसलिए पॉइंट को मैं यहाँ पे ला के रोका हूँ, ठीक है। अब देखिए मोटर वाला जो पाइपलाइन है यहाँ पे क्रॉस होने में दिक्कत हो रहा था, किसी भी तरह का ओवरमैन भी नहीं लगता, इसलिए देखिए कैसे इसको मैं टर्न करके यहाँ पे कनेक्ट किया हूँ। इसको मैं होल किया, वाल को होल किया, पीछे से इसको मैं लिया हूँ, एक टी को 45 एंगल में दिया, एक एल्बो दिया, उसके बाद यहाँ पे इस तरह से कनेक्ट किया डबल 45। देखिए अब हर जगह एल्बो लगाएंगे तो प्रेशर काफ़ी ज़्यादा डिक्रीज हो जाएगा, मोटर पे लोड आएगा, टैंक में जो पानी जाता है वो स्लो हो जाएगा, ठीक है। इसलिए जहाँ पे एल्बो लगता है एल्बो लगाइए, और जहाँ पे 45 लगना है वहाँ पे 45 का यूज करिए। देख सकते हैं ये मोटर वाला है, अब यहाँ पे इस तरह से इसको दे दिया, अब यहाँ पे मोटर लगेगा, ठीक है। दोनों ये आउटलेट है, तीन पाइप हो गया, सबसे ऊपर वाला मोटर वाला, नीचे वाला दोस्तों दोनों ये आउटलेट है। तीनों पाइपलाइन देख सकते हैं इस तरह से आगे आया, तीन एल्बो दिया, उसके बाद देख सकते हैं इस तरह से आगे लिया मैं, प्रॉपर फिटिंग हुआ है। रेड लाइन जो है दोस्तों बिल्कुल सामने रखना आपको। रेड लाइन का जो बेनिफिट है दोस्तों अभी आगे वीडियो में आपको बताऊंगा यहाँ पे रेड लाइन क्यों दिया जाता है, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे तीनों पाइपलाइन इस तरह से आगे आ रहा है, और अब देखिए यहाँ से एक पाइपलाइन इंड हो जाता है, क्योंकि ये अभी जहाँ पे मैं खड़ा हूँ ये Kitchen वाला है और ये बाथरूम वाला है दोस्तों, ठीक है। तो एक जो है ये सेपरेट कनेक्शन है, इसका वीडियो मैं आपको दे दिया था इस बाथरूम का, और यहाँ पे इसके बगल में ये जो Kitchen है इसका वीडियो दे दिया था। आज दोस्तों मैं दूसरे बाथरूम का आपको एक्सप्लेन करूंगा। तो सबसे ऊपर वाला दोस्तों मोटर वाला है, यहाँ पे एक टी लगा के इस बाथरूम में भी दे दिया, उसके बाद यही लाइन आगे भेज दिया दूसरे वाले बाथरूम के लिए। बीच वाला दोस्तों इस बाथरूम का आउटलेट हो गया, सबसे नीचे वाला दोस्तों दूसरे बाथरूम का जो है ये आउटलेट है। अब दोनों पाइपलाइन इस तरह से आगे जा रहा है, पूरा लॉबी घूम रहा है पाइप, ठीक है।
देख सकते हैं video अभी देखिए तो आप लोग कमेंट करेंगे पाइप को काफ़ी ज़्यादा घुमा दिया है, तो ये मेरी मर्जी से नहीं हुआ है, ग्राहक के डिमांड से हुआ है, ठीक है। क्योंकि मैं बोला था इस बाथरूम का और उस बाथरूम का भी, बाथरूम का जो होल है दोस्तों, सॉरी बाथरूम से होल करके मैं ऊपर निकाल देता हूँ तो इसमें पाइप काफ़ी ज़्यादा कम लगता है। लेकिन अभी यहाँ पे ये पूरा लॉबी घूम रहा है तो क्लाइंट की डिमांड से हुआ है। दोनों पाइपलाइन देख सकते हैं इस तरह से आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे आया, ये देखिए दो एल्बो देके इस तरह से आगे लिया मैं, देख सकते हैं इधर से आता हुआ, फिर देखिए यहाँ पे आता है, पाइप घूम रहा है, ये देखिए फिर यहाँ से आता हुआ, ये देखिए इधर आता है, ये देखिए यहाँ से आके दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे दो टी लगा है क्योंकि ये Kitchen वाला एरिया है, ठीक है। यहाँ से ये Kitchen में सप्लाई जाता है, उसके बाद यहाँ से ये बाथरूम के अंदर जाता है। चलिए Kitchen में मैं आपको दिखा देता हूँ। देखिए दो टी लगा के इस तरह से Kitchen में दिया मैं। अब आइए Kitchen के अंदर, देखिए यहाँ पे ये Kitchen वाला एरिया, Kitchen में एंट्री मैं कर चुका हूँ। उसके बाद देख सकते हैं बाहर से पीछे से दो टी लगा के इस तरह से पाइप को लिया मैं। यहाँ पे देख सकते हैं यहाँ पे पिलर है, ठीक है। पिलर को देख सकते हैं कट हुआ है हल्का सा, सरिया नहीं कट करना है, थोड़ा सा मसाला आप निकाल सकते हैं, ठीक है, क्योंकि सरिया कट जाएगा तो पूरी मजबूती खत्म हो जाएगी, घर का पूरा लोड ये पिलर के ऊपर ही होता है। अब देखिए दो एल्बो यहाँ पे दिया, दो एल्बो यहाँ पे दिया, इस तरह से देके आगे लिया। हालांकि ऐसा करने में दोस्तों प्रेशर डिक्रीज हो जाता है, तो और कोई रास्ता नहीं था, देख सकते हैं यहाँ पे। और अब देखिए यहाँ से डबल एल्बो लगा के इस तरह से नीचे लिया मैं, ठीक है। ये देखिए अब देखिए यहाँ पे दोस्तों ये जो एरिया देख रहे हैं दोस्तों, यहाँ पे Kitchen सिंक आएगा, ठीक है, अठारह बाई बाईस का Kitchen सिंक आएगा। उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं तीन पॉइंट है, मैं एक्सप्लेन करता हूँ। आप देखिए यहाँ पे इसको इस तरह से बनाया गया है ताकि जो है नॉर्मल टैप भी लग जाए, सिंक मिक्सचर भी लग जाए। यहाँ पे यहाँ पे ब्रास टी दिया मैं one by one by two का ब्रास टी, ये दोस्तों वाटर प्यूरीफायर के लिए पॉइंट है। अगर वाटर प्यूरीफायर लगाना है तो यहाँ पे कनेक्ट कर सकते हैं, क्योंकि यहाँ पे जब सिंक मिक्सचर इंस्टॉल हो जाएगा तो फिर दोस्तों ये काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा, नरक हो जाएगा जब आपको वाटर प्यूरीफायर कनेक्ट करना होगा तो, ठीक है। इसलिए वाटर प्यूरीफायर का सेपरेट कनेक्शन दिया, डबल फोर्टी फाइव लगा के इसको मैं इधर टर्न किया। ये वाला जो है दोस्तों डबल फोर्टी फाइव वाला, ये मोटर वाला सप्लाई लाइन है। अभी सबसे लास्ट में आगे video में बता दूंगा Kitchen में और बाथरूम में मोटर का सप्लाई लाइन क्यों दिया जाता है। और दोस्तों ये जो है ये कोल्ड वाटर हो गया, ठीक है। अब इसके बीच का डिस्टेंस मैं आपको बताता हूँ। देखिए चाहे हॉट वाटर कोल्ड वाटर हो या फिर चाहे मोटर वाला सप्लाई लाइन हो, कोल्ड वाटर हो, या फिर यानी कि दो तरह का अगर पॉइंट है, किसी भी तरह का सप्लाई हो, तो इसके बीच का जो डिस्टेंस है ना वो कम से कम छः इंच रखना है, मैक्सिमम सात इंच रखना है। देख ध्यान रहे सात से ज़्यादा लगाएंगे तो सिंक मिक्सचर या फिर वाल मिक्सचर इंस्टॉल नहीं हो पाएगा। हाइट आप समझ लीजिए, देखिए ये जो प्लेटफॉर्म है ना, प्लेटफॉर्म से इसका जो हाइट है दोस्तों, इसको आपको कम से कम आठ इंच रखना है, मैक्सिमम नौ इंच रखना है, ठीक है। सात रख देंगे तो भी चलेगा। चलिए कम से कम हाइट दोस्तों सात इंच से नौ इंच के बीच में इसको आप रख सकते हैं सिंक मिक्सचर का, और दोनों के बीच की आपस की जो दूरी है वो कम से कम छः इंच, मैक्सिमम सात इंच। तो इस तरह से Kitchen का फिटिंग हो गया है। देखिए इस तरह से ऊपर निकाल दिया हूँ मैं। अब चलिए बाथरूम में मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। देखिए अब यहाँ से Kitchen में चला जा रहा था, उसके बाद देख सकते हैं यहाँ पे इस तरह से आया, दो एल्बो देखिए। अब इसको मैं ले रहा हूँ बाथरूम के अंदर, ठीक है। ये देखिए ये बाथरूम वाला स्पेस है, एंट्रेंस है, बाथरूम में एंट्री कर रहा हूँ मैं। दो पाइप यहाँ पे दिखाइए, अब देखिए यहाँ पे दो पाइप दिख रहा है, यहाँ पे एल्बो लगा के इस तरह से मैं आगे ले लिया। ये देखिए बाथरूम के अंदर अब ये एंट्री करता है पाइप, ये देखिए। अब देखिए यहाँ पे दोस्तों ये जो देख रहे हैं ना, ये गीजर का पॉइंट है। सबसे ऊपर वाला दोस्तों जो है ये मोटर वाला सप्लाई लाइन है, उसके बाद नीचे वाला जो है दोस्तों ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है। इसमें टी लगा के इस तरह से नीचे लिया, छोटा सा टुकड़ा दिया, उसके बाद यहाँ पे दे दिया मैं one by one by two का ब्रास एल्बो। दोस्तों ये गीजर के लिए पॉइंट हो गया कोल्ड वाटर, ठीक है। गीजर का पॉइंट दोस्तों कभी भी right side cold water, left side hot water होता है। और इसका जो हाइट है दोस्तों, देखिए हाइट मैं आपको बताता हूँ, कम से कम छः फीट, मैक्सिमम सात आठ नौ रखिए, कोई भी दिक्कत नहीं है। ध्यान रहे इनलेट में दोस्तों, यानी कि कोल्ड वाटर इनलेट के लिए जो गीजर वाले टैंक को भरेगा कोल्ड वाटर, उसका जो पाइप साइज है दोस्तों किसी भी साइज का आप रखिए, आधा इंच, पौना इंच, एक इंच, सवा इंच, डेढ़ इंच, दो इंच, कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन दोस्तों ध्यान रहे ये जो हॉट वाटर है ना, गीजर वाले टैंक से जो पानी निकलेगा उसमें आपको आप पौना इंच या फिर आधा इंच का ही पाइप लगाना है, क्योंकि गीजर वाले टैंक का जो आउटलेट होता है वो आधा इंच होता है, ठीक है। तो इस तरह से दोस्तों गीजर वाला जो टैंक है वो हॉट वाटर वो आधा इंच डिलीवरी देता है पानी का, इसलिए आपको यहाँ पे पौना इंच का पाइप लगाना है। अब देखिए यहाँ पे एक इंच अगर आप लगाते हैं, एक इंच या फिर सवा इंच, तो देखिए क्या होगा दिक्कत, पानी स्टोर होगा फिर गिरेगा, क्योंकि पानी तो दोस्तों गीजर से आधा इंच ही निकलेगा, इसलिए अगर आप एक इंच लगाएंगे तो पहले भरेगा फिर गिरेगा, स्टोर होगा फिर गिरेगा। इस तरह से हॉट वाटर में दोस्तों प्रेशर में दिक्कत आएगा, पानी कम ज़्यादा करके आएगा, ठीक है। इसलिए यहाँ पे हॉट वाटर में आपको आधा इंच या फिर पौना इंच और कोल्ड वाटर में किसी भी साइज का पाइप लगाइए, कोई भी दिक्कत नहीं है। हाइट दोस्तों कम से कम कंप्लीट फ्लोर से छः फीट रखना है, मैक्सिमम सात रखना है। डिस्टेंस दोनों ये हॉट वाटर कोल्ड वाटर के बीच की जो दूरी है दोस्तों, डिस्टेंस यहाँ पे आप कम से कम छः और मैक्सिमम सात इंच रखेंगे। तो इस तरह से गीजर का पॉइंट हो गया। उसके बाद देख सकते हैं ये हॉट वाटर वाला पाइपलाइन पौना इंच का आगे जा रहा है। अब ये ऊपर वाला दोस्तों ये पाइप जो है ये दोनों एक इंच वाला आगे जा रहा है, सबसे ऊपर वाला मोटर वाला है, उसके बाद ये नीचे वाला दोस्तों ये कोल्ड वाटर है। अब देखिए यहाँ पे इस तरह से तीनों पाइपलाइन नीचे आ रहा है, ये मोटर वाला, ये कोल्ड वाटर टैंक वाला, ये हॉट वाटर। अब देखिए यहाँ पे सब इस तरह से पाइपलाइन नीचे आया, देख सकते हैं इस तरह से प्रॉपर तरीके से फिटिंग हुआ है। पाइप फिटिंग इस तरह से मैं किया हूँ ताकि जो है इंजीनियर का बाप भी यहाँ पे फेल ना कर पाए, ठीक है। बहुत ही बिल्कुल सही तरीके से पाइप फिटिंग हुआ है। यहाँ पे ये हाइट वगैरह सब कुछ आपको प्रॉपर तरीके से रखना है, अप डाउन नहीं करना है, क्योंकि काम के ऊपर ही डिपेंड होता है जो आपको अगला काम मिलता है। देख सकते हैं प्रॉपर तरीके से हुआ है। ये वाला दोस्तों मोटर वाला सप्लाई लाइन है। देखिए मोटर वाला सप्लाई लाइन क्यों दिया जाता है बाथरूम के अंदर, अभी मैं बता रहा हूँ। और ये वाला जो है दोस्तों ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन है, और ये वाला जो है दोस्तों ये हॉट वाटर है। हॉट वाटर का पाइप थ्री फोर का है, नीचे आया three four by one by two का ब्रास एल्बो दे दिया, ये हॉट वाटर हो गया। उसके बाद देख सकते हैं ये कोल्ड वाटर वाला सप्लाई लाइन है, यहाँ पे डबल टी दिया, एक टी यहाँ पे दिया, एक टी यहाँ पे दिया, ठीक है। कई बार मैं देखा हूँ एक एल्बो लगा के यहाँ पे एल्बो लगाएंगे, उसके बाद यहाँ से टर्न कर देंगे, ब्रास टी आपको नहीं देना इसमें, ठीक है। ब्रास टी आप देंगे तो फट जाएगा, रिपेयर करने में काफ़ी ज़्यादा दिक्कत होगा।
तो इसलिए यहाँ पे डबल टी दिया। डबल टी देखिए एक लाइन नीचे में भेज दिया Toilet वाले एरिया के लिए, वॉश बेसिन वाले एरिया के लिए। उसके बाद टी इस तरह से कनेक्ट किया। अब यहाँ पे इसको मैं रिड्यूस कर दिया ऊपर क्योंकि शावर भेजना था। उसके बाद नीचे दोस्तों देख सकते हैं यहाँ पे छोटा सा टुकड़ा दिया। उसके बाद यहाँ पे दे दिया one by one by two का ब्रास एल्बो। दोस्तों ये कोल्ड वाटर सप्लाई लाइन हो गया, यानी टैंक वाला हो गया। देखिए हॉट वाटर हो गया, कोल्ड वाटर हो गया, मोटर वाला सप्लाई लाइन फ्रेश वाटर हो गया। आप देख सकते हैं यहाँ पे इस वाले एरिया में इसको मैं रिड्यूस किया, वन बाई थ्री फोर किया। शावर के लिए देना था क्योंकि दोस्तों देखिए अगर आप एक इंच पाइपलाइन डालेंगे शावर में भी तो प्रेशर कम ज़्यादा करके आएगा, क्योंकि पानी का जो फ्लो होता है दोस्तों वो ऊपर से नीचे की तरफ होता है। यदि आप पहले पानी को नीचे लाएंगे फिर ऊपर घुमाएंगे या फिर गलत तरीके से पाइप डालेंगे तो प्रेशर डिक्रीज होगा, क्योंकि दोस्तों पानी जब यहाँ पे मान लीजिए पानी यहाँ पे आ गया, आठ के जी प्रेशर है, इसको ऊपर ले जाएंगे तो प्रेशर ऊपर जाके कम हो जाएगा। ठीक है, तो अगर पानी को ऊपर आपको उठाना है तो उसको रिड्यूस कीजिए। ठीक है, यानी कि जो पाइप है उसका डाया आप थोड़ा सा कम करिए। जो गार्डन पाइप होता है उसका जब डाया हम कम करते हैं, यानी कि हाथ से प्रेस कर देते हैं तो पानी ऊपर फेंकने लगता है। ठीक है, तो इस तरह से अगर आपको पाइप को पानी को सॉरी ऊपर चढ़ाना है तो इसका डाया आप कम करिए। यहाँ पे एक इंच आ रहा है और देख सकते हैं यहाँ पे रिड्यूस करके पौना इंच दे दिया। यहाँ पे कंसील्ड है, आप देखिए कंसील्ड मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ। ये जो कंसील्ड है ना दोस्तों, ये आशीर्वाद का कंसील्ड है, ओरिजिनल कंसील्ड है, हाफ टन नहीं है, क्वार्टर टन हाफ टन नहीं है, फुल टन है। पता होगा आपको फुल टन में दोस्तों प्रेशर काफ़ी ज़्यादा आता है, डिक्रीज नहीं होता है। और सबसे अच्छी बात इसमें दोस्तों ग्राहक का तीन सौ रुपये से ज़्यादा बच रहा है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पे एम टी ए लेस ये कंसील्ड है, एम टी ए नहीं है, ब्रास एम टी ए नहीं है। यहाँ पे देख सकते हैं Cpvc pipe को डायरेक्ट यहाँ पे कनेक्ट किया गया है, तो ये कंसील्ड हो गया। इसका फ्लांज और ये स्पिंडल निकाला गया है, ये टाइल्स के बाद लगेगा। आप यहाँ पे देख सकते हैं ये बंद प्लग है, ठीक है, यानी कि इंड कैप है, और ये सीमेंट गार्ड कवर है। चलिए इसको मैं लगा दिया इस तरह से। अब ये शावर वाला लाइन है, अभी हाइट मैं आपको बता रहा हूँ, देख सकते हैं इस तरह से ये ऊपर आ रहा है। अब देखिए यहाँ पे शावर का पॉइंट हो गया। शावर का जो पॉइंट का हाइट है दोस्तों कम से कम छः फीट रखेंगे, मैक्सिमम सात फीट रखेंगे। सात फीट रखने का बेनिफिट ये है कि छः फीट के जो आदमी है तो वो भी नहा सकते हैं। अब अगर पॉइंट को छः फीट पे रखेंगे तो देखिए छः फीट के जो आदमी होंगे उनको नहाने में दिक्कत होगा, इसलिए शावर का जो पॉइंट है दोस्तों कम से कम छः पे रखिए, मैक्सिमम सात पे रखिए। तो अभी दोस्तों इसको जो है इसको मैं रखा हूँ सात फीट पे, ये शावर का पॉइंट। आप देखिए यहाँ पे तीन पॉइंट दिख रहा है। ये वाला जो है दोस्तों हॉट वाटर हो गया, कोल्ड वाटर हो गया, मोटर वाला सप्लाई लाइन हो गया, फ्रेश वाटर। ये जो तीनों पॉइंट है दोस्तों इसका जो हाइट है कंप्लीट फ्लोर से, यानी कि टाइल्स वाले कंप्लीट फ्लोर से इसको आपको कम से कम तीस इंच रखना है, मैक्सिमम थर्टी फोर इंच रखना है, यानी कि चौंतीस इंच रखना है। चौंतीस इंच रेयर केस में रखा जाता है, कम से कम तीस रखिए, मैक्सिमम बत्तीस रखिए। उसके बाद ये कंसील्ड है शावर को ऑन ऑफ करने के लिए, इसका जो हाइट आपको कम से कम फोर्टी टू इंच और मैक्सिमम फोर्टी फोर इंच, यानी कि कम से कम बयालीस इंच, मैक्सिमम चौवालीस इंच रखिए। यहाँ पे डाइवर्टर नहीं लगा हुआ है क्योंकि क्लाइंट का डिमांड था कि यहाँ पे कंसील्ड ही लगेगा।
Coman bathroom है इसलिए यहाँ पे कंसील लगाया गया है, ठीक है ना। बाथरूम तो मास्टर बाथरूम क्या लग्जरी बाथरूम भी फिटिंग हो जाता है इसमें, लेकिन Coman bathroom का फिटिंग यहाँ पे किया गया है, वो भी प्रॉपर तरीके से किया गया है। अब देखिए यहाँ पे कोल्ड वाटर में इस तरह से टी लगा के इसको मैं नीचे लिया, एक टी यहाँ पे दिया। अब इधर दोस्तों राइट साइड ये चला जाता है वॉश बेसिन वाले एरिया में और लेफ्ट साइड चला जाता है ये Toilet वाले एरिया में। ये देखिए ये दोस्तों ये Toilet वाला एरिया है और देख सकते हैं दो पॉइंट यहाँ पे मैं दिया हूँ। एक दोस्तों यहाँ पे है, यहाँ पे इंडियन सादा सीट आएगा तो दोस्तों टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए है। देख सकते हैं एक टी दिया, उसके बाद यहाँ पे दे दिया one by one by two का ब्रास एल्बो। तो दोस्तों ये हो गया इंडियन सादा सीट के लिए टब में पानी भर के फ्रेश होने के लिए। इसका जो हाइट है दोस्तों कंप्लीट फ्लोर से, टाइल्स वाले फ्लोर से कम से कम आपको चौदह इंच रखना है, मैक्सिमम सोलह इंच रखना है। उसके बाद यहाँ से पाइपलाइन इस तरह से पीछे जाता है आगे, देख सकते हैं यहाँ पे दोस्तों मैं फ्लश के लिए पॉइंट दिया हूँ। यहाँ पे इंडियन सादा सीट आएगा तो दोस्तों फ्लश में पानी भरने के लिए ये पॉइंट दिया हूँ। एंगल कॉक के जरिए, कनेक्शन पाइप के जरिए किसी भी तरह का सिस्टम हो, फ्लश हो, कंसील्ड हो, वहाँ पे ये कनेक्ट हो जाएगा। तो इसका जो हाइट है दोस्तों इसको आपको कम से कम 24 इंच रखना है, मैक्सिमम 30 इंच रखना है। तो अभी दोस्तों इसको जो है इसको मैं रखा हूँ 24 इंच पे और उसके बाद ये जो पॉइंट है दोस्तों इसको मैं रखा हूँ अभी सोलह इंच पे, ठीक है। और अब देखिए पीछे वाले वाल से इसकी दूरी मैं आपको बताता हूँ कितना रखना है। देखिए पीछे वाला दीवार ये दिख रहा है, उसके बाद ये पॉइंट दिख रहा है, तो इसको आपको कम से कम अगर जगह कम है तो छत्तीस इंच पर रख सकते हैं और थोड़ा सा जगह ज़्यादा है यहाँ पे अभी ये चार फीट का एरिया कवर हो रहा है, ठीक है। तो इसको मैं रखा हूँ चालीस इंच पे। अब देखिए यहाँ पे जब कोई बैठेगा ना, देखिए यहाँ पे Toilet के लिए कोई इस तरह से बैठेगा, ठीक है। उसके बाद देख सकते हैं अब ये टैप जो है ना ये यहाँ पे मिलना चाहिए बिल्कुल प्रॉपर तरीके से हाथ से, ठीक है। ऐसा नहीं इसको यहाँ पे लगा दो तो साइड में हो जाएगा, ये पैर के बाजू में होगा तो दिक्कत आएगा, इसलिए ध्यान रखिए इस बात का। इसको आप आगे ही रखिए, थोड़ा सा आगे रखिए, 40 से 42 इंच पे इसको आप रख सकते हैं। अभी ये लेफ्ट साइड में है, ग्राहक की डिमांड से हुआ है, ग्राहक की डिमांड से इसको आप राइट साइड भी रख सकते हैं। प्रॉपर जो तरीका है दोस्तों उसको आप राइट साइड ही रखना चाहिए इसको। अभी ये लेफ्ट साइड है तो ग्राहक की डिमांड से हुआ, कोई भी दिक्कत नहीं है। हाइट मैं आपको बता दिया कम से कम चौदह इंच, मैक्सिमम सोलह इंच। उसके बाद अब ये इस तरह से आगे जाता है, देख सकते हैं टी में आया, कनेक्ट हुआ। इधर अब ये वॉश बेसिन वाला एरिया स्टार्ट होता है, वॉश एरिया, ठीक है। देख सकते हैं यहाँ पे one by one by two का ब्रास टी दिया दोस्तों, वॉश बेसिन का पॉइंट है। इसका जो हाइट है कम से कम आपको बाईस इंच रखना है, मैक्सिमम चौबीस इंच रखना है। चौबीस से ऊपर जाएंगे वॉश बेसिन इंस्टॉलेशन में दिक्कत आएगा, कपलर से टकराता है एंगल वाल, ठीक है इसका। तो इस तरह से आगे गया, बाहर में निकाल दिया क्योंकि मुझे बाहर भी देना था। ग्राहक का डिमांड था कि बाहर भी लग सकता है अंदर भी लग सकता है वॉश बेसिन, इसलिए इसको मैं बाहर निकाल दिया। अब आप देख सकते हैं, देखिए बाहर भी यहाँ पे एक पॉइंट दे दिया मैं, इस तरह निकाला, एक बाई आधा का ब्रास एल्बो दिया। ये हो गया दोस्तों वॉश बेसिन के लिए, बाहर भी है अंदर भी है। चलिए बाथरूम के अंदर तो आप देख सकते हैं दोस्तों यहाँ पे जितना भी फिटिंग है सब कुछ मैं आपको एक्सप्लेन कर दिया, सबका भी हाइट मैं आपको बता दिया। वीडियो आप लोग कंप्लीट ध्यान से देखा करिए, बिल्कुल बारीकी से समझिए मैं क्या बोल रहा हूँ, ठीक है। हाथ का इशारा क्या है मेरा, सब कुछ आपको समझना चाहिए, एक एक पॉइंट को ध्यान से समझना चाहिए, ठीक है। सबका मैं आपको बता दिया हूँ, हाइट वगैरह सब कुछ। ये फ्लश का है, इसका हाइट बता दिया कम से कम चौबीस इंच, मैक्सिमम तीस इंच। ये इंडियन सादा सीट के लिए है, इसका जो हाइट है कम से कम चौदह इंच, मैक्सिमम सोलह इंच। यहाँ पे तीन टाइप है दोस्तों, hot water, cold water, fresh water. इसका जो हाइट है आपको कम से कम तीस इंच, मैक्सिमम बत्तीस इंच, रेयर केस में चौंतीस इंच। कंसील्ड है ऑन ऑफ करने के लिए, इसका जो हाइट है आपको कम से कम बयालीस इंच, मैक्सिमम चौवालीस इंच।
शावर का जो हाइट है दोस्तों कम से कम छः फीट मैक्सिमम सात फीट। उसके बाद गीजर का जो हाइट है दोस्तों ये वाला कम से कम छः फीट मैक्सिमम सात आठ नौ रखिए, कोई दिक्कत नहीं है। उसके बाद यहाँ पे वॉश बेसिन का जो पॉइंट है इसका हाइट मैं आपको बता दिया कम से कम 22 इंच मैक्सिमम 24 इंच। तो इस तरह से दोस्तों पाइप फिटिंग प्रॉपर तरीके से हो गया है। अब दोस्तों मैं आपको बताऊंगा कि दोस्तों ये रेड लाइन का बेनिफिट क्या है। उसके बाद दोस्तों ये भी बताऊंगा कि ये जो मोटर का सप्लाई लाइन है Kitchen और बाथरूम के अंदर मैं अभी क्यों दिया हूँ, क्यों देना चाहिए, ठीक है। तो दोस्तों देखिए ठंडी में टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है। इसी के अपोजिट दोस्तों जो गर्मी का मौसम आता है जब तो टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा गर्म हो जाता है। तो मोटर का सप्लाई लाइन आप देंगे बाथरूम के अंदर या Kitchen के अंदर तो मोटर जो है दोस्तों नेचुरल के हिसाब से पानी ठंडा देगा, ठीक है। और उसी के अपोजिट दोस्तों ठंडी में टैंक का पानी काफ़ी ज़्यादा ठंडा हो जाता है, मोटर का पॉइंट आप देंगे तो मोटर का जो सप्लाई लाइन है वो हल्का सा गर्म पानी आएगा इसमें, इसलिए यहाँ पे मोटर का सप्लाई लाइन दिया जाता है। ये मोटर हो गया, ये कोल्ड वाटर हो गया, ये हॉट वाटर हो गया। इस तरह से पाइप फिटिंग हुआ है। तो बस यही बेनिफिट होता है यहाँ पे मोटर सप्लाई लाइन देने का। Kitchen में दीजिए या फिर बाथरूम में दीजिए, किसी भी एरिया में दीजिए, नेचुरल के हिसाब से पानी आता है। ठंडी में हल्का सा गर्म, गर्मी में हल्का सा ठंडा। आप देखिए रेड लाइन समझिए, देखिए यहाँ पे ये जो रेड लाइन दिख रहा है ना, इसका दो एडवांटेज है। पहला दोस्तों ये कि यहाँ पे दोस्तों ये दर्शाता है कि इस पाइप में दोस्तों हॉट वाटर कोल्ड वाटर दोनों को आप ले जा सकते हैं। दूसरा दोस्तों ये कि ये Plumber के काम को काफ़ी ज़्यादा आसान भी बनाता है। देखिए एक एल्बो यहाँ पे दिख रहा है, मुझे एल्बो को इस डायरेक्शन में कनेक्ट करना है। उसके बाद नीचे आप देख सकते हैं यहाँ पे टी में दिया हूँ, टी को मुझे इस एंगल में कनेक्ट करना है। तो आपको क्या करना है, देखिए ये जो रेड लाइन है ना, ये रेड लाइन से एल्बो का धारी आप इस तरह से मिला लेंगे। लाइन मिला के इस तरह से कनेक्ट कर लिया। उसके बाद आप देखिए नीचे देखिए यहाँ पे आप इस टी को इस एंगल में कनेक्ट करना है तो आपको क्या करना है, ये वाला जो रेड लाइन है इसको मिलाएंगे और ये टी का धारी मिलाएंगे। प्रॉपर फिट होगा, आपका काफ़ी ज़्यादा समय बचेगा Plumber का, उसके बाद ग्राहक का भी पैसा बचेगा क्योंकि फिटिंग खराब नहीं होगा, नुकसान नहीं होगा। बस ये जो रेड लाइन है इसका यही बेनिफिट होता है दोस्तों, एडवांटेज होता है। तो इस तरह से दोस्तों पाइप फिटिंग प्रॉपर तरीके से हो गया है। अब दोस्तों इसका मेन आउटलेट समझिए, कभी भी दोस्तों देख सकते हैं ये जो मेन आउटलेट है ना, ये सात फीट के ऊपर से जा रहा है, सात फीट हाई दोस्तों ये शावर वाला है। इसके जस्ट ऊपर यहाँ पे डीपीसी है, डीपीसी के ऊपर से दोस्तों ये सात फीट के, यानी कि सात फीट के ऊपर से, ठीक है, ये सात फीट हो रहा है, तकरीबन आठ फीट से ये पाइपलाइन जा रहा है। तो सात फीट के ऊपर से ही आउटलेट को लेना है। और ध्यान रखिए दोस्तों, कभी भी आपको भूल के भी ये गलती नहीं करना है कि पहले पाइपलाइन को एक बार नीचे लाया मैं, देख सकते हैं, देखिए यहाँ पे नीचे आ गया ना, सबसे नीचे यही हो रहा है। देखिए इसको नीचे लाया, नीचे लाने के बाद इसको मैं ऊपर उठाऊं कि मुझे यहाँ पे पॉइंट देना है, तो इसको पहले नीचे लाऊं, फिर नीचे से यहाँ पे इस तरह से ऊपर उठाऊं। तो देखिए उसमें क्या होगा, ध्यान से समझिए। यहाँ पे मान लीजिए आपका प्रेशर 10 केजी आ रहा है, तो जब आप इस तरह से ऊपर उठा देंगे ना तो यहाँ पे प्रेशर आपका कम हो जाएगा, साथ ही एयर मारेगा, उसमें एयर आएगा। इस बात का ध्यान रखिए। यहाँ पे 10 केजी आएगा तो यहाँ पे 9 केजी हो जाएगा, प्रेशर डिक्रीज हो जाएगा, क्योंकि पानी का जो फ्लो है ना वो नीचे से ऊपर, सॉरी ऊपर से नीचे की तरफ है। और यदि आप पहले पानी को नीचे लाएंगे फिर ऊपर उठाएंगे तो प्रेशर कम ज़्यादा ऑटोमेटिक हो जाएगा। देखिए मुझे ये सब पॉइंट देना है तो मैं पाइपलाइन को ऊपर से ही लाया हूँ। मेरा पाइपलाइन देख सकते हो ऊपर से आ रहा है, एक पॉइंट मैं यहाँ पे दे दिया, नीचे कर दिया, ये भी यहाँ पे है। तो इस तरह से पाइप फिटिंग प्रॉपर तरीके से हो गया है, देख सकते हैं यहाँ पे करते हुए इस तरह से इसको मैं बाहर निकाल दिया हूँ। ये देखिए देखिए इस तरह से यहाँ पे निकल आया ये, देखिए इस तरह से यहाँ पे निकला। अब देखिए यहाँ से निकलता हुआ पूरा लाबी चक्कर लगाता हुआ घूमता हुआ, ये देखिए यहाँ से निकलता हुआ, ये देखिए यहाँ से आता हुआ, अब देखिए यहाँ पे आया, यहाँ से निकल के दोस्तों ये देखिए इस Kitchen और बाथरूम के पास आ गया, ठीक है। ये देखिए यहाँ से निकल के इस बाथरूम का वीडियो दिया था मैं, यहाँ पे आया, यहाँ से निकल के देखिए इधर आया, यहाँ से निकल के दोस्तों अब ये दो आउटलेट और एक मोटर वाला इनलेट टैंक के लिए इस तरह से ऊपर निकल गया। दोस्तों Coman bathroom में प्रॉपर तरीके से पाइप फिटिंग को कैसे करते हैं इसका वीडियो पूरा हुआ, आपने देखा। मैं जितना भी पाइप फिटिंग किया हूँ एक एक पॉइंट को मैं बिल्कुल प्रॉपर तरीके से आपको एक्सप्लेन किया, हाइट वगैरह सब कुछ मैं बताया हूँ। तो मैं उम्मीद करता हूँ जो भी जानकारी मैं दिया हूँ सब कुछ समझ में आया होगा। समझने में कहीं भी कोई भी कन्फ्यूजन है तो आप नीचे कमेंट सेक्शन में अपना क्वेश्चन टाइप करिए, उसका रिप्लाई करने की कोशिश करूँगा मैं। और साथ ही आप लोग दोस्तों चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन को प्रेस कीजिए, ऑल पे क्लिक कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर भी कीजिए ताकि और लोगों तक ये नॉलेज पहुंच सके। और जब आप सब्सक्राइब करते हैं ना, सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन को भी प्रेस करना ना भूलें, इससे दोस्तों नोटिफिकेशन मिलेगा। और ऑल पे क्लिक कीजिए ताकि हर वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे और आपसे कोई भी अपडेट मिस ना होने पाए। तो दोस्तों इस वीडियो में बस इतना ही, मैं फिर मिलूंगा किसी अगले वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ।